तो मैं आपको कुछ ऐसे सीएमडी कमांड बताने वाला हूँ जो आपको एक स्मार्ट यूजर बनाएंगी। कहने का मतलब यह है कि अगर आप पहली बार सीएमडी कमांड सीख रहे हैं चलाना, तो इसका मतलब यह है कि जब आप इसे सीख जाओगे तो आपको एक हैकर वाली फीलिंग आएगी, इसके साथ आप एक स्मार्ट यूज़र भी बन जाओगे। सीएमडी कमांड आपको पता होना चाहिए, जिससे जब भी कोई आपके बगल में बैठेगा तो जब आप इन कमांड को चलाओगे ना, तो आपको अगर उसे पता नहीं है तो समझेगा कि भाई बड़ा कमाल का बंदा है ये, तो पूरे अच्छे से इसको कंप्यूटर चलाना आता है। मतलब कि ये समझेगा कि ये मेरे सिस्टम को या मोबाइल को हैक ना कर ले, डर और जाएगा। तो ऐसे कुछ ऐसे भी काम होते हैं जिनको हम करने में थोड़ा टाइम लगता है, बट सीएमडी कमांड की मदद से हम उन काम को सिर्फ एक कमांड में कर सकते हैं। तो चलिए इन कमांड को देखते हैं एक एक करके। तो सीएमडी कमांड खोलने के लिए आपको, अ, विंडो प्लस आर दबाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सीएमडी टाइप करना है, सीएमडी, और उसके बाद इंटर मार देना है। तो देख सकते हैं सीएमडी ओपन हो चुका है। इसको फुल स्क्रीन कर लेते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या है कि ये वाइट कलर का लिख के आ रहा है। तो इसको हम कलर कैसे चेंज कर सकते हैं, तो पहले आपको लिखना है हेल्प कलर। कलर की स्पेलिंग देख सकते हैं सी ओ एल ओ आर, वैसे नॉर्मली लिखते हैं सी ओ एल यू आर लिखते हैं, बट इसमें सी ओ एल ओ आर ही होती है। तो इंटर मार देना है। यहाँ पर कलर कोड आ चुके हैं ये। अगर आपको ब्लू करना है तो कलर वन लिख दीजिए, अगर आपको ग्रीन लिखना है तो कलर टू लिख दीजिए। तो मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ, तो मैं आप करके बताता हूँ। पहले लिखना है सी ओ एल ओ आर। अब देखिए यहाँ से कौन सा कलर लेना चाहते हैं, तो चलिए मैं यहाँ पर देख सकते हैं टू लिखा है, तो कलर और टू लिख देता हूँ। तो देख सकते हैं ग्रीन हो गया। अगर देखिए अगर आपको रेड करना है तो लिख दीजिए कलर, और यहाँ पर रेड का कितना नंबर दिया है फोर, तो फोर कर दीजिए। तो देख सकते हैं रेड हो गया। इस तरीके से आप कलर चेंज कर सकते हैं। कि यहाँ पर इतना सारा मटेरियल ये आ चुका है, तो अब इसको अगर आप हटाना है तो आपको क्या करना है, सी एल एस कर देना है, हट जाएगा। अब मैं नेक्स्ट कमांड के बारे में बताता हूँ। देखिए क्या है कि आप जैसे कोई आपके आईपी एड्रेस पूछे आपके कंप्यूटर का, तो आप कैसे बता पाएंगे? तो आप जाओगे सेटिंग में जाओगे, फिर उसे ढूंढोगे इधर उधर, अगर नहीं पता है आपको तो आप सीएमडी कमांड की मदद से आपको आईपी एड्रेस तुरंत निकाल सकते हैं। उसके लिए आपका नेट कनेक्शन होना चाहिए, तभी आपको आईपी एड्रेस चेक कर पाएंगे। तो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। तो आपको क्या करना है, पहले टाइप करना है आईपी कॉन्फिग, देख सकते हैं, और उसके बाद इंटर मार देना है। अ, ये रहा मेरा आईपी एड्रेस I P V four, ये रहा मेरा आई पी वी सिक्स, और भी काफ़ी सारी रोटर वगैरह लैन वगैरह के बारे में जानकारी दी जाती है। तो यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है, तो आप इस तरीके से सारी जानकारी निकाल सकते हैं। ऐसी मैं सीएमडी कमांड की और भी वीडियो लेके आऊँगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जैसे अपने कंप्यूटर के बारे में सारी जानकारी देख जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, वैसे अगर आप नॉर्मली प्रॉपर्टी में जाओगे वहाँ पर आप चेक कर पाओगे, तो इसके लिए आप सीएमडी कमांड की मदद से तुरंत देख सकते हैं। सिर्फ आपको क्या टाइप करना है, सिस्टम इन्फो, जैसे से टाइप कर दोगे उसके बाद इंटर मार देना है। अभी लोड हो रहा है।
तो देख सकते हैं सब कुछ आ चुका है। देखिए यहाँ पर मेरे कंप्यूटर का नेम आ गया है, जैसे कि वैसे नॉर्मली आप चेंज भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम का नेम दिखा रहा है विंडो टेन प्रो, इसके अलावा वर्जन दिखा रहा है और, और भी काफ़ी सारी चीज़ें, प्रोडक्ट आईडी भी दिखा रहा है। इस तरीके से यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दी हुई है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट कमांड है अपनी task list, task L I S T. इसकी मदद से आप देख पाएंगे कि कितनी एप्लीकेशन रन हो रही है हमारे कंप्यूटर में, कितनी एप्लीकेशन रन है, तो उनको अभी देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से उन सबकी जानकारी दे देगा आपको। इस तरीके से आप एप्लीकेशन के बारे में पता कर सकते हैं। तो एक बार मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, C O L O R two कर देता हूँ, तो एक ग्रीन हो गया। बेसिकली नॉर्मल अगर आपसे कहा जाए कि डेट चेंज करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे, फिर उसके बाद यहाँ पर जाओगे, फिर यहाँ से जो भी महीना सेट करोगे, फिर उसके बाद ईयर सेट करोगे, उसके बाद तब आप इस तब आप डेट को चेंज करवाओ। बट सी एम डी कमांड की मदद से आप एक बार में कर पाएंगे। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पर मेरी डेट कितनी हो रही है। अब देखिए मैं इसको डेट को कैसे चेंज करूँगा। पहले आपको क्या करना है, डेट टाइप करना है, उसको यहाँ पर नया डेट एंटर कर देना है। पहले महीना करना है, उसके बाद डेट, उसके बाद ईयर। तो मैं अभी देखिए फ़िलहाल मैं कब का करता हूँ, जनवरी का करता हूँ। अब देखिए जैसे इंटर मारूंगा चेंज हो जाएगा। तो देख सकते हैं एक जनवरी डेट चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से आप सिर्फ एक कमांड में ही चेंज कर पाएंगे। आप सीएमडी कमांड की मदद से डेस्कटॉप पर फोल्डर कैसे बना सकते हैं, तो चलिए इसे भी देख लेते हैं। पहले आपको सीडी डेस्कटॉप टाइप करना है, उसके बाद आपको लिखना है एम के डी ए आर और उस फोल्डर का नेम लिखना है। तो मैं फोल्डर का नेम मोनू दे देता हूँ। तो ये यहाँ पर इसलिए लिख के आ रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने कमांड में मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है। तो दोबारा लिखते हैं
एम के डी ए आर और उस फोल्डर का नेम लिखना है। जैसे ही आप लिखोगे उसके बाद इंटर मारोगे तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा फोल्डर बन के आ चुका है। तो इस तरीके से आप फोल्डर बना सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही। ऐसी मैं सीएमडी कमांड की और भी वीडियो लेके आऊँगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।